Module 72, treatment of conduct disorder, family therapy. जैसे आ, हमें पता है कि जब भी बच्चा कंडक्ट डिसऑर्डर जो है वो एग्जिबिट कर रहा होता है तो उसकी बहुत आ, एक मेन रीज़न जो है आ, वो रिसर्चर्स हमें एक्सप्लेन करती हैं कि जो फैमिली में या तो फैमिली डिस्ट्रक्टिव होती है या जो पेरेंट्स हैं वो डिसिप्लिन जो है वो बच्चे को इनकन्सिस्टेंटली कर रहे होते हैं। जो इनकन्सिस्टेंसी ऑफ डिसिप्लिन है वो बच्चे के अंदर बहुत से प्रॉब्लमेटिक बिहेवियर जो है उनको डेवलप कर देती है और एग्जिबिट जो है वो बच्चा वो प्रॉब्लमेटिक बिहेवियर शुरू हो जाता है। तो इसके लिए कोहेसिव फैमिली मॉडल है जो कि हम यूज़ कर सकते हैं कंडक्ट डिसऑर्डर के बच्चों के साथ, जिसमें बेसिकली हम फोकस किस पे करते हैं, पेरेंट चाइल्ड इंटरेक्शन के ऊपर। आमतौर पर ये जो छोटे बच्चे होते हैं, जो 10 साल से छोटे बच्चे हैं, उनके साथ हम ये थेरेपी यूज़ करते हैं और इसके अंदर हम कोशिश ये करते हैं कि पेरेंट्स को ये सिखाया जाए कि जो उनका इंटरेक्शन है बच्चे के साथ वो पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। उन्होंने बच्चे के लिए लिमिट सेट करनी है, यानी बच्चे को पता हो कि अगर उसने वीडियो गेम खेलनी है तो वो कितनी देर के लिए खेलनी है, अगर बच्चे ने घर से बाहर जाना है तो वो कितनी देर के लिए जाना है। तो जो लिमिट्स हैं वो उसकी सेट की जाए, एनवायरनमेंट को स्ट्रक्चर किया जाए। इसके साथ साथ उसके लिए एक प्रॉपर उसको जब वो कोई गुड एक्ट करे तो उसको उसकी प्रॉपर रीइंफोर्समेंट दी जाए, उसको पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो करने के बाद उसको वो फेस कराया जाए। मिसाल के तौर पर अगर वो अपने भाई के साथ ओवर the things जो है वो फ़ाइट करता है और अगर आप उसे ये कहते हैं कि अगर उसने फाइव डे में से तीन दिन अपने भाई के साथ फ़ाइट नहीं की तो आप उसको उसकी पसंद का कोई भी चीज़ फॉर एग्ज़ाम्पल बर्गर लेके देंगे, तो जब वो तीन दिन के लिए उस तरह का बिहेवियर पॉजिटिव बिहेवियर एग्जिबिट करेगा तो आप उसको बर्गर लेकर देंगे, लेकिन that should be on the three day behaviour. आप ये नहीं करेंगे कि अगर उसने दो दिन बिहेवियर शो किया है तो भी आप उसको बर्गर लेके दें, no. So the thing is कि जो रूल्स हैं उनको जो है वो आपने ज़हन में रखना है और उसके अकॉर्डिंगली आपने बिहेव करना है। तो जो और अगर वो उस किस्म का बिहेवियर शो कर रहा है, मिसाल के तौर पर अगर आपने बच्चे से ये कहा है कि उसने आठ बजे तक घर आ जाना है और अगर वो आठ बजे घर नहीं आएगा तो वो अगले तीन दिन घर से बाहर प्ले नहीं करेगा, तो अगर वो आठ से सवा आठ बजे यानी एट फिफ्टीन के ऊपर घर आया है और आप ये कहते हो कि अच्छा सिर्फ पंद्रह मिनट का तो डिले है तो कोई नहीं अगले दिन भी चला जाए, तो इट विल नॉट वर्क. आपने अगर वो एक मिनट भी ऊपर आया है तो यू शुड बी डिसिप्लिन्ड और आपने बच्चे को अगले तीन दिन बाहर खेलने नहीं जाने देना।
इस तरीके से जब पेरेंट चाइल्ड इंटरेक्शन जो है उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे तो उसमें मेनली जो होल्ड है वो पेरेंट्स को शिफ्ट किया जा रहा होता है। जब वो होल्ड जो है वो पेरेंट्स को शिफ्ट हो जाता है तो उसकी वजह से जो बच्चा है वो डिसिप्लिन होना शुरू हो जाता है और उसका जो डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर है वो ग्रेजुअली रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा एक और चीज़ जो पेरेंट्स को बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है वो ये है कि we need to be psycho educate them कि ये जो प्रॉब्लम है ये ओवरनाइट ख़त्म नहीं होगा, ओवर डेज़ ख़त्म नहीं होगा, it may take time. इसके साथ साथ अगर जो पेरेंट्स हैं उनका आपस में जो प्रॉब्लम है, आ, कोई प्रॉब्लम है, कोई मैरिटल इश्यूज़ हैं जो कि अनरिजॉल्व्ड हैं, तो कोशिश ये होती है कि जो कोहेसिव फैमिली मॉडल है उसके अंडर उन इश्यूज़ को भी रिजॉल्व किया जाए ताकि उनके मैरिटल रिलेशनशिप का कोई इफ़ेक्ट, जिस तरह हम बात करते हैं कि अगर पेरेंट्स आपस में हॉस्टाइल होंगे तो इट्स मोर लाइकली कि बच्चा भी हॉस्टाइल होने की कोशिश करेगा और अगर उस वक्त नहीं करेगा तो इन फ्यूचर कर सकता है। तो क्योंकि मॉडलिंग का इफ़ेक्ट होता है तो इट इज़ मोर लाइकली कि उन इश्यूज़ को भी रिजॉल्व किया जाए ताकि जो घर का इन्वायरमेंट है वो कंड्यूसिव हो और कंजीनियल इन्वायरमेंट जो है वो डेवलप किया जाए। पेरेंट चाइल्ड इंटरेक्शन थेरेपी का मेन फोकस ये होता है कि जो पावर है डिसिप्लिन की वो पेरेंट के हाथ में चली जाए और पेरेंट्स की हेल्प से जो बच्चा है वो बेटर लाइफ की तरफ या बेटर बिहेवियर डिस्प्ले की तरफ मूव करना शुरू हो। Thank you.